Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे social forestry and farm forestry के बारे में। आपकी बुक में दो अलग-अलग टॉपिक दिए हैं, दोनों को एक साथ पढ़ेंगे क्योंकि दोनों इंटर रिलेटेड है आपस में। पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया कि फॉरेस्ट कंजर्वेशन के लिए गवर्नमेंट ने बहुत सारे प्लान्स, पॉलिसीज पे काम किया। पॉलिसीज में अलग-अलग एम्स सेट किए गए, अलग-अलग ऑब्जेक्टिव्स पे काम करना स्टार्ट किया और उसके अंदर हमने क्या देखा कि दो तरह की फॉरेस्ट्री इवॉल्व होके आई है। कौन सी दो फॉरेस्ट्री है? तो एक Social Forestry, दूसरा है Farm Forestry. अब Social Forestry क्या है, Farm Forestry क्या है, दोनों चीजें हम इस वीडियो में स्पेसिफिकली डिस्कस करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। Magnet Brains एक ऐसा यूट्यूब चैनल है जहां पर आपको आपके सिलेबस का सिर्फ एक chapter, दो chapter या चार chapter फ्री नहीं मिलता है। Complete syllabus free of cost video lectures के फॉर्मेट में आप हमारे यूट्यूब चैनल पर और वेबसाइट पर जाकर पढ़ सकते हैं, अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं बिना किसी चिंता के। आपको क्या करना है, आपको अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी बताना है इस बारे में। टॉपिक पर वापस आते हैं तो देखिए, Social Forestry शब्द से क्या समझ में आया आपको? सिंपल सी चीज अगर हम देखें तो दो, दो पार्ट्स को डिस्कस करेंगे, Social Forestry और Farm Forestry. दोनों शब्द से क्या समझ में आया? सोशल मतलब क्या है? सोशल साइंस सर जो आपने पढ़ाई थी टेंथ क्लास तक, ठीक है, तो वहां से कुछ अगर जोड़ सकते हो तो वहां से जोड़ लो। मतलब सामाजिक, सामाजिक विज्ञान बोलते हैं ना, सामाजिक Social Forestry मतलब आप जब समाज के स्तर पे, सोसाइटी के लेवल पे जाके क्या करते हो, फॉरेस्ट्री परफॉर्म करते हो। फॉरेस्ट्री क्या होता है? मतलब पेड़ लगाना, जंगल बढ़ाना, तो वो Social Forestry हो गया, ठीक है। तो Social Forestry में आपको एक चीज तो समझ में आ गई कि आप सोसाइटी को इंक्लूड कर रहे हो। Farm Forestry में भी कहीं ना कहीं पेड़ सोसाइटी के लोग ही लगाएंगे। डिफरेंस क्या है वो भी क्लियर हो जाएगा। पढ़े आगे स्टार्ट करें तो देखो क्या होता है। Social forestry means the management and protection of forests, ठीक है। तो Social Forestry का से आपको एक चीज समझ में आ गई कि ऑब्जेक्टिव वही है जो पिछले वीडियो में पढ़ा कि आप कहीं ना कहीं फॉरेस्ट को मैनेज कर रहे हो, प्रोटेक्ट कर रहे हो, ठीक है। And afforestation on barren lands, और जो बंजर जमीन है जिसपे कुछ नहीं है वहां पे पेड़ लगाना है, ठीक है। तो आप क्या कर रहे हो, सोसाइटी को इंक्लूड कर रहे हो पेड़ों को बचाने के लिए, पेड़ों को बढ़ाने के लिए आगे, ठीक है। अफॉरेस्टेशन मतलब क्या है? डिफॉरेस्टेशन, जिस तरह से पेड़ काटते हो तो उसका अपोजिट अफॉरेस्टेशन मतलब पेड़ लगाना है, ठीक है। With the purpose of helping in environmental, social and rural development. और क्या होगा जब आप पेड़ लगाओगे तो आप एनवायरमेंटल हेल्प प्रोवाइड कर रहे हो, ठीक है। एनवायरमेंटल हेल्प कैसे? कि आपने प्रकृति को बचाया एक तरह से ना, पेड़ होंगे तभी तो प्रकृति में बैलेंस बना रहेगा। Social and rural development, social and rural development कैसे? अब रूरल एरियाज में मान लो पेड़ लगे, आम के पेड़ लग गए बहुत सारे, एक हजार पेड़ लग गए आम के। अब वो चार साल पांच साल बाद जब बड़े होंगे, जब उसमें फल आना स्टार्ट होगा, तो वो फल बिकेंगे, रूरल एरियाज में लोगों को ऑक्यूपेशन मिल जाएगा। तो उस सेंस में क्या है कि सोशल रूरल डेवलपमेंट भी होता है पेड़ लगाने से। पेड़ से सिर्फ आप इतना स्वार्थ मत रख लेना कि हाँ ऑक्सीजन मिल रही है काफी है, पेड़ है तो बहुत कुछ है, सिंपल सी चीज, ठीक है। और मैं भी जोर दूंगा इस चीज पे कि एक पेड़ तो जीवन में जरूर लगाना, एक क्या एक हजार लगा सकते हो, लेकिन शुरुआत एक से जरूर करो, एक पेड़ जरूर लगाओ, ठीक है। अब देखो आगे क्या है, तो अगर हम यहां पे देखते हैं, the National Commission on Agriculture 1976 has classified social forestry into three categories. अब जब इस तरह से हम क्या देखते हैं कि सामाजिक स्तर पे, सोसाइटल लेवल पे फॉरेस्ट्री स्टार्ट होती है, लोग पेड़ लगा रहे हैं, पेड़ को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, नए नए सैपलिंग्स को अलग अलग जगह पे प्लांट कर रहे हैं, तो जब ये चालू हुआ Social Forestry, ठीक है, जैसे हम देखेंगे तो फॉरेस्ट पॉलिसी जो हमारी 1952 में आई थी, 1988 में उसे और मॉडिफाई किया गया, तो उस पॉलिसी के अंदर क्या है, इस तरह की Social Forestry जब इमर्ज होके आई, जब सामाजिक स्तर पर लोगों ने काम करना चालू किया ना, तो नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर जो था उसने क्या किया, तीन तरह से क्लासीफाई कर दिया Social Forestry को, तीन कैटेगरीज में बांट दिया। तीन कैटेगरीज कौन कौन सी है देखो, तो समाज तो शहर में भी रहती है, अर्बन एरियाज में जो फॉरेस्ट्री है उसे अर्बन फॉरेस्ट्री कहा गया है, रूरल एरिया में जो फॉरेस्ट्री हुई उसे रूरल फॉरेस्ट्री कहा गया, और तीसरा जो है वो है Farm Forestry, ठीक है। तीनों समझेंगे। तो अर्बन फॉरेस्ट्री क्या है, पहले सिंपल सा है वो समझ लो, मतलब अर्बन आ गया ना शब्द आगे, तो इससे आपको ये क्लियर हो गया कि हम सिटीज की बात कर रहे हैं, अर्बन एरियाज की बात कर रहे हैं। तो urban forestry pertains to the raising and management of uh, trees on public and privately owned lands, ठीक है, in uh, area, in and around urban centers such as green belts, parks, uh, roadside avenues, industrial and commercial green belts. अब मैं इसको सिंप्लीफाई कर देता हूं। क्या हो रहा है, आपको पता है कि फॉरेस्ट्री में आप पेड़ लगा रहे हो, बचा रहे हो, सारी चीजें कर रहे हो, तो जब अर्बन एरियाज में, ठीक है, अर्बन लैंड्स पे आपको क्या देखने को मिलेगा, प्राइवेटली ओन्ड या फिर पब्लिकली ओन्ड जो है, ठीक है, हो सकता है प्राइवेटली क्या है कि किसी का एक प्लॉट था, खाली प्लॉट था, तो उसने क्या बोल दिया कि चलो मिलके हम क्या करते हैं, इस एनवायरमेंट डे पे क्या करेंगे, एनवायरमेंट डे कितनी तारीख को आता है, वर्ल्ड एनवायरमेंट डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, ये बता देना कमेंट सेक्शन में, ठीक है, होमवर्क दिया। तो उन्होंने क्या बोल दिया कि इस बार एनवायरमेंट डे पे हम क्या करेंगे, एक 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 पेड़ लगाएंगे, ठीक है, आप भी लगाना चाहते हो टीचर्स डे पे लगा देना प्लीज, ठीक है। तो ये क्या होता है, तो इस तरह से आपने देखा कि पब्लिक और प्राइवेटली ओन्ड लैंड्स पे जब क्या करना स्टार्ट किया, अर्बन सेंटर्स में लोगों ने पेड़ लगाना चालू किया। हो सकता है वो पार्क में लगा रहे हो, ग्रीन बेल्ट्स होते हैं, ग्रीन बेल्ट्स क्या, रोड के बाजू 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 आप देखोगे पेड़ लगा दिए बहुत सारे। तो इस तरह से जब लोगों ने पेड़ लगाए, वो अर्बन एरियाज में जब ये फॉरेस्ट्री हुई, तो इसे नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर ने अर्बन फॉरेस्ट्री का नाम दे दिया। आ गया समझ में? अर्बन फॉरेस्ट्री के बाद क्या देखोगे, रूरल फॉरेस्ट्री। रूरल फॉरेस्ट्री में क्या है, तो rural forestry lays emphasis on promotion of agro forestry and community forestry. Agro forestry और कम्युनिटी फॉरेस्ट्री। तो रूरल फॉरेस्ट्री में दो सब क्लासिफिकेशन हो गए, मतलब रूरल फॉरेस्ट्री में दो तरह की चीजें देखने को मिली, एग्रो फॉरेस्ट्री देखने को मिली और कम्युनिटी फॉरेस्ट्री देखने को मिली।
दोनों क्या है समझाऊंगा, और Farm Forestry भी। यहां तक समझ में आ गया ना। Social forestry में तीन क्लासिफिकेशन, अर्बन फॉरेस्ट्री हमने समझ लिया, रूरल फॉरेस्ट्री में अब हम क्या देखेंगे, रूरल फॉरेस्ट्री में एग्रो फॉरेस्ट्री और कम्युनिटी फॉरेस्ट्री दोनों समझाते हैं आपको। देखो ये अर्बन फॉरेस्ट्री का एग्जांपल, जैसे क्या है कि रोड साइड आप देखोगे प्लांटेशन हो रहा है, ठीक है, चारों तरफ पेड़ होते हैं ऐसे अर्बन एरियाज में। फिर पार्क्स वगैरह में आप देखोगे तो पेड़ लगा दिए जाते हैं बहुत सारे लोगों के द्वारा। अब अगर हम बात करते हैं एग्रो फॉरेस्ट्री की, रूरल फॉरेस्ट्री के अंदर एग्रो फॉरेस्ट्री, शब्द शब्द समझ गए पूरा खेल समझ जाओगे। एग्रो, एग्रो मतलब क्या है, एग्रीकल्चरली ओरिएंटेड, तो एग्रो फॉरेस्ट्री मतलब एग्रीकल्चर सेक्टर से जुड़ा हुआ। Agro forestry is the raising of trees and agricultural crops on the same land. जब क्या करना स्टार्ट किया लोगों ने, एक खेत है मेरा, ठीक है, मैं रामलाल, ठीक है, और रामलाल का एक खेत है, तो अब रामलाल के खेत में रामलाल ने क्या किया, गेहूं की फसल भी लगा दी है, गेहूं के फसल की बाजू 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 क्या है शेल्टर बेल्ट्स बना दिए, उसमें पेड़ लगा दिए बहुत सारे। तो अब वो पेड़ काहे के लगाया उसने, मान लो उसने पेड़ लगाए हैं आंवला के, तो अब जो आंवला का पेड़ लगा है वो आंवला भी देगा, वो आंवला भी बेचेगा, ठीक है। तो इस सेंस में क्या हुआ कि एग्रो फॉरेस्ट्री में जब आप क्या करते हो, raising of trees and agricultural crops on the same land, एक ही जमीन के हिस्से पे आप पेड़ भी लगा रहे हो, उसी जमीन पे आप क्या करते हो, फसल भी लगा रहे हो, दूसरी क्रॉप्स लगा रहे हो। हो सकता है आपने सोयाबीन लगाया हो, हो सकता है आपने वीट लगाया हो, ग्राम लगाया हो, राइस लगाया हो, कुछ भी लगाया हो, ठीक है, पैडी लगाया हो। तो उस तरह से क्या है, जब दोनों चीजें एक साथ चलती है तो वो एग्रो फॉरेस्ट्री का पार्ट हो गई है। In, inclusive of the waste patches. अब क्या होता है, कहीं कहीं पे ऐसा होता है कि खेती नहीं कर सकते हो, वेस्ट पैच है, तो वहां पे आपने पेड़ लगा दिए, जहां पे खेती कर सकते हो तो उस लैंड के उस पार्ट में आप खेती कर रहे हो, गेहूं बो दिया आपने, ठीक है, तो ये एग्रो फॉरेस्ट्री का पार्ट हो गया। और देखो क्या है, it combines forestry with agriculture, thus altering the simultaneous production of food, fodder, fuel, timber and fruit. अब क्या हो रहा है, फॉरेस्ट्री प्लस एग्रीकल्चर दोनों चीजें हो रही है, ठीक है। आपने खेती भी करी, आपने जंगल भी बनाया, खेती करी जंगल बनाया, तो इससे आपको प्रोडक्शन क्या क्या मिल रहा है। देखो प्रोडक्शन ऑफ फूड, आपने गेहूं बोया था आपको खाना मिल गया, फूड। फॉडर, फॉडर मतलब क्या है, तो फॉडर में आपने जैसे इस तरफ से जैसे आप देखोगे ना तो यहाँ पेड़ भी लगे लाइन से बहुत सारे, और यहाँ पे आपको फसल भी देखने को मिल जाएगी। अब इसमें आप मान लो कि आपने फॉडर को सो कर दिया था, तो आप आपके जानवरों के लिए आपको घास भी मिल गई खाने को, तो आपके पास में खाना क्रॉप, फूड क्रॉप लगा दिया आपने, फॉडर भी लगा सकते हो। फ्यूल, फ्यूल क्या है, अब आपने जंगल बना दिया ना एक, तो जंगल में से क्या है लकड़ी काट सकते हो, फेलिंग, फेलिंग मतलब तोड़ना, लूम्पिंग फेलिंग। तो ये प्रोसेस से आप क्या कर सकते हो, पेड़ आपका वैसा का वैसा रहेगा, जो लकड़ियां पुरानी होगी उन्हें तोड़ के आप फ्यूल की तरह यूज कर सकते हो, फ्यूल वुड की तरह यूज कर सकते हो। टिम्बर, अब आपको ये पेड़ बड़ा हो गया, बाद में आपको क्या है लकड़ी की जरूरत है, तो आप और पेड़ लगाओ, वो पेड़ काट लो, ठीक है। तो उस तरह से आपको टिम्बर भी मिल जाएगा, फ्रूट्स, और उन्हीं पेड़ों पे फ्रूट्स भी लगेंगे, आम लगेंगे, आंवला लगेंगे, तो वो खाओगे आप, ठीक है। तो उस सेंस में क्या है, ध्यान रखना, एग्रो फॉरेस्ट्री में एग्रीकल्चर प्लस फॉरेस्ट्री दोनों एक साथ जा रहा है, दोनों एक साथ जा रहा है। उसका एडवांटेज क्या है, आपको बहुत सारी चीजें मिल गई, food, fodder, fuel, timber, fruits, सब कुछ मिल गया। आगे समझ में क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए चीजें, ठीक है। कमेंट सेक्शन में बताना मुझे कि चीजें समझ में आ रही है नहीं आ रही है। आगे क्या है अगला, अगला जैसे देखें तो हम Social Forestry पढ़ रहे हैं। Social Forestry में मैंने आपको बताया तीन क्लासिफिकेशन है, कौन कौन से हैं तीन क्लासिफिकेशन? तो एक क्लासिफिकेशन आपने अर्बन फॉरेस्ट्री का देख लिया। रूरल फॉरेस्ट्री में मैंने आपको बताया एग्रो फॉरेस्ट्री होती है और कम्युनिटी फॉरेस्ट्री होती है। रूरल से तो आपको नाम से समझ में आ गया कि हम गांव की बात करें, खेती गांव में हो रही है ना, ऐसा थोड़ी ना कि शहर में आपके छत पे आप ट्रैक्टर चला रहे हो। तो उस तरह से क्या है कि आपने एग्रो फॉरेस्ट्री समझ लिया, आप कम्युनिटी फॉरेस्ट्री समझो। कम्युनिटी फॉरेस्ट्री में क्या है, community forestry involves the raising of trees on public और community land such as village pasture, village pasture, the temple land, roadside canal bank strips along uh, railway lines and schools etc. मजेदार चीज बताता हूं यहां पे। अभी आपने जो पहले देखा रूरल फॉरेस्ट्री में एक जो सब टाइप देखा एग्रो फॉरेस्ट्री, तो एग्रो फॉरेस्ट्री तो जिसके पास जमीन है भैया, ठीक है, मेरी खेत है तो मेरे खेत पे मैं खुद आ, फसल लगाऊंगा और मुझे जिस चीज का पेड़ लगाना है वो करूंगा। लेकिन अब किसी के पास खेत नहीं है, ठीक है, ये भैया के पास में खेत नहीं है, तो अब ये ये क्या करेंगे, ठीक है, तो देखो ये क्या करेंगे, कम्युनिटी फॉरेस्ट्री में कम्युनिटी जो है, ठीक है, जो समुदाय होता है ना, जैसे सामुदायिक भवन कहते हैं, तो विलेज की पूरी की पूरी कम्युनिटी, विलेज के पूरे के पूरे लोग, सारे लोग क्या करेंगे, सारे लोग जो कॉमन लैंड होती है, तो पब्लिक और कम्युनिटी लैंड जो होती है, अब पब्लिक और कम्युनिटी लैंड क्या हो गई, मतलब वो किसी की नहीं है, किसी की नहीं है इन द सेंस कि सबकी है, मतलब कि जो एक कम्युनिटी को बिलोंग करता है, पब्लिक को बिलोंग करता है। जैसे आप टेंपल देखोगे, टेंपल किसका है, हम बोल देंगे वो कृष्ण भगवान का टेंपल है, वो तो है उनका, लेकिन कृष्ण भगवान के टेंपल के अलावा उनका जो पूरा प्रांगण है वो सारी चीजें देखोगे तो वो किसी एक इंसान का नहीं है ना, वहां पे सभी लोग जा रहे हैं, पब्लिक प्रॉपर्टी हो गई है। तो अब क्या होगा, ऐसी पब्लिक प्रॉपर्टी में जाके जब लोग क्या करते हैं, पेड़ पौधे लगाते हैं, तो वो कम्युनिटी फॉरेस्ट्री हो गई है। वही चीज ये जो अंदर से क्या, क्या, क्या कहते हैं कि इस तरह का जो इन्वायरमेंटलिस्ट जागता है ना लोगों का, वो कब जानता है, जागता है, तो जैसे एनवायरमेंट डे आ गया, वर्ल्ड एनवायरमेंट डे के दिन, ठीक है, तो पर्यावरण के संरक्षण के लिए सब एक एक पौधे लगा देंगे इस तरह से मंदिर में, उसके बाद में कोई जाके नहीं देखेगा उसे, ठीक। तो पब्लिक और कम्युनिटी लैंड्स पे जैसे विलेज पैस्चर हो गया, जहां पे विलेज के सारे जानवर ग्रेजिंग के लिए जाते हैं, वहां पे पेड़ लगा दो आप, ठीक है, और फिर अगले दिन जानवर खा जाएंगे, उनका प्रोटेक्शन भी जरूरी है। एक चीज मैं समझाता हूं, अगर आप इस वीडियो लेक्चर को देखने के बाद बहुत ज्यादा मोटिवेट हो गए कि सर मैं तो आज पेड़ लगा ही दूंगा, तो पेड़ लगा देना और उसको पाल के बड़ा कर लेना, दोनों में बहुत डिफरेंस है। अगर लगा रहे हो तो आखिरी तक उसको बड़े होने तक उसका साथ देना, ठीक है, ये हो गया। अब road side, canal banks, strips, railway lines, schools, तो जितनी भी पब्लिक प्लेसेस होगी वहां पे जब पेड़ लगाए जाते हैं कम्युनिटी के द्वारा, कम्युनिटी कम्युनिटी फॉरेस्ट्री हो गई है। Community forestry programme aims at providing benefits to the community as a whole. अब दिखती बात है, जब समाज ने मिलके लगाए हैं तो उसमें जब वो फल लगेंगे ना, तो फल भी समाज मिलके खाएगी। कम्युनिटी क्या करेगी, कम्युनिटी एक साथ उसके फ्रूट्स को एंजॉय करने वाली है, ठीक है। तो benefits to the community as a whole, तो कम्युनिटी फॉरेस्ट्री के अंदर जो भी प्लांट्स लगाए जाते हैं they benefit the whole community. अगर समझ में ये पूरी की पूरी कम्युनिटी को उसका फायदा मिलने वाला है। और इसका एक और फायदा क्या है, community forestry provides a means under which the people of landless classes can associate themselves in the tree raising and thus get those benefits which otherwise are restricted for land owners. अब क्या होता है, जैसे एग्रो फॉरेस्ट्री में आपने क्या देख लिया, जिसकी जमीन है उसने खेत में पेड़ लगाया, उस खेत के पेड़ पे से उसे आंवला मिल रहा है तो आंवला खुद रखेगा, ऐसा नहीं सबको बांट देगा। लेकिन कम्युनिटी फॉरेस्ट्री में क्या है कि जो people of landless classes can associate themselves in the tree raising. अब जिसके पास जमीन नहीं है वो भी क्या कर रहा है कि मंदिर के प्रांगण में जाके uh, जो विलेज पास्चर है, ठीक है, विलेज पास्चर जो है, विलेज लैंड जो है, वहां पे जाके वो पेड़ लगा रहा है। अब क्योंकि उसकी जमीन नहीं है, लेकिन कम्युनिटी फॉरेस्ट्री में तो किसी की जरूरत नहीं है, हमें लोग आना चाहिए बस और पेड़ लगाना चाहिए। तो उसके जब कल को क्या हो गया, वो जो पेड़ लगाए हैं आपने उससे जो एडवांटेज मिलने वाला है तो वो हर इंसान को मिलेगा, चाहे उसकी जमीन हो या ना हो। तो लैंडलेस क्लास जो है, जिनके पास जमीन नहीं है, उन्हें भी फायदा मिल जाता है। और अगर कम्युनिटी फॉरेस्ट्री नहीं होगी तो earlier this this things were restricted to the land owners, ठीक है, this advantages were restricted to the land owners. आ गया समझ में? ये ये क्या है, हमारा कम्युनिटी फॉरेस्ट्री हो गया। तो social forestry के अंदर हमने अर्बन फॉरेस्ट्री देखा और रूरल फॉरेस्ट्री देखा, ठीक है। अर्बन फॉरेस्ट्री में मैंने आपको बता दिया अर्बन एरियाज में जो चीजें हो रही है। रूरल फॉरेस्ट्री में हमने आपको क्या बताया, रूरल फॉरेस्ट्री में हमने बताया कि एक एग्रो फॉरेस्ट्री, एक कम्युनिटी फॉरेस्ट्री है। अब तीसरा जो social forestry के अंदर ग्रुप आता है, कैटेगरी आती है, वो है farm forestry. Farm forestry थोड़ी सी अलग हो गई है। Farm forestry मतलब इसको आप कमर्शियलाइज्ड वे में भी देख सकते हो, नॉन कमर्शियलाइज्ड वे में भी देख सकते हो। कैसे, क्या, सारा सब कुछ समझाता हूं। देखो तो term applied to the process, farm forestry जो है, तो farm forestry is a term applied to the process under which farmers grow trees for commercial and non-commercial purpose on their farmland. मतलब मेरी फार्मलैंड पे अगर मैं कमर्शियल पर्पस से पेड़ लगा रहा हूं, जैसे आपने देखा होगा कुछ लोगों ने क्या है कि टीक जो होता है, ठीक है, सागवान जो होता है, सागवान लगा के रखा अपने खेत में। क्यों? क्योंकि फॉर श्योर उन्हें उन्होंने ये सोच के लगाया कि आज लगाता हूं, आज से 20 साल बाद सागवान टाइम लेता है बड़ा होने में, मतलब काटने के लिए वो जो बोलते हैं ना कि मैच्योर स्टेज में आने में उसको टाइम लग जाता है, 20 से 30 साल लग गए मान लो। तो वो आज अगर मैं लगा रहा हूं अपने खेत पे सागवान, तो मैं क्या सोचूंगा कि आज से 20 साल 30 साल बाद इसे काटूंगा और पैसे मिलेंगे बहुत सारे बम्पर, ठीक है। तो उस सेंस में क्या है कि farm forestry यही होता है कि आप फॉरेस्ट्री, आप पेड़ इसलिए लगा रहे हो ताकि आप क्या कर रहे हो, उसे फार्मिंग की तरह कमर्शियल पर्सपेक्टिव से परफॉर्म कर रहे हो। लेकिन हमेशा कमर्शियल नहीं है, आप उसे नॉन कमर्शियल वे में भी परफॉर्म करते हो। कैसे? तो जैसे आप क्या होता है कि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट क्या करता है, वेरियस स्टेट्स के जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है, they distribute seedlings of trees free of cost to small and medium farmers. छोटे और मध्यम वर्ग, मध्यम जो किसान होते हैं, तो उन लोगों को क्या किया जाता है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट गवर्नमेंट के द्वारा सीडलिंग्स दे दी जाती है, सैपलिंग्स दे दी जाती है कि पेड़ लगाओ जाओ, ठीक है। अब गवर्नमेंट क्यों दे रही है? गवर्नमेंट का ऑब्जेक्टिव पौधे देने का यह है कि फॉरेस्ट कवर एरिया बढ़े, फॉरेस्ट लगे। अब मुझे पौधा दिया तो मैं क्या सोच रहा हूं कि वाह ठीक है पौधा मिल गया, इसे लगाऊंगा, आज से 20 साल बाद काटूंगा, इतने पैसे मिल जाएंगे, ये हो जाएंगे। जैसे टिम्बर सागवान के केस में अगर देखें हम, टीक के केस में, या फिर दूसरा पेड़ दिया मुझे, मान लो क्या दिया मुझे, एक मैंगो ट्री दिया है, तो मैं सोचूंगा हाँ कि बस आज से 10 साल बाद मैंगो आने लगेंगे, बाजार में जाके बेचूंगा पैसे मिलेंगे, तो कमर्शियल माइंड चल रहा है मेरा, ठीक है। तो farm forestry में इस तरह से क्या आप कमर्शियल ऑब्जेक्टिव्स के चलते आप गवर्नमेंट सपोर्ट के थ्रू आप फॉरेस्ट्री कर रहे हैं, पेड़ लगा रहे हैं, उससे आपको कमर्शियल बेनिफिट्स मिल रहे हैं, वो सेकेंडरी चीज हो गई है। गवर्नमेंट का मेन ऑब्जेक्टिव ये था कि फॉरेस्ट कवर बढ़ जाए, पेड़ बढ़ जाए। और क्या है तो several land such as the margins of agricultural fields, grasslands and pastures, land around homes and cowsheds may be used for raising trees under non commercial farm forestry. अब क्या है यहाँ पे आप नॉन कमर्शियल farm forestry को समझना कि कुछ पब्लिक लैंड जो होती है, जैसे कम्युनिटी फॉरेस्ट्री में देखा तो गवर्नमेंट ने जब ये सैपलिंग्स वगैरह डिस्ट्रीब्यूट किए तो लोगों ने क्या किया कि उन्हें ऐसे एरियाज में जैसे पैस्चर लैंड हो गया, ठीक है, land around homes, cowsheds जहां पे गाय वाय बंधी रहती है, लोग जहां रह रहे उन्होंने बोला कि यार एक पेड़ लगा लो नीम का, यहीं इसी के नीचे छांव में बैठेंगे। तो नॉन कमर्शियल यूज से भी क्या किया जाता है, नॉन कमर्शियल farm forestry भी की जाती है, ठीक है। So this was all about farm forestry. एक बार स्नैप रिकैप करते हैं अभी तक हमने क्या पढ़ा इस टॉपिक में। अगर हम देखें Social Forestry और Farm Forestry में, तो Social Forestry मैंने आपको बताया कि किस तरह से जब सोसाइटी जो है वो क्या करती है, पेड़ लगाने पे उतर आती है। क्यों? अलग अलग ऑब्जेक्टिव्स हो सकते हैं। तो नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर ने क्या किया, उसे क्लासिफाई कर दिया तीन ग्रुप में। एक अर्बन फॉरेस्ट्री, मतलब जब अर्बन एरिया में लोग क्या कर रहे हैं, कम्युनिटी क्या कर रही है, प्लांट्स लगा रही है पब्लिक प्लेसेस पे या फिर प्राइवेट प्लेसेस पे, वो अर्बन फॉरेस्ट्री हो गई। रूरल फॉरेस्ट्री में हमने दो क्लासिफिकेशन देखे, एग्रो फॉरेस्ट्री जिसके अंदर एग्रीकल्चरल लैंड के साथ साथ पेड़ लगा दे रहे हो आप, दूसरा कम्युनिटी फॉरेस्ट्री जिसमें आप क्या कर रहे हो, कम्युनिटी पार्टिसिपेट कर रही है, पब, आ, कह सकते हैं पब्लिक लैंड्स पे क्या कर रही है, पेड़ लगाए जा रहे हैं, ठीक है। और तीसरा जो हमने देखा वो क्या देखा, Farm Forestry के बारे में पढ़ा समझा। तो Farm Forestry जो है तो वो कमर्शियल नॉन कमर्शियल पर्पज से गवर्नमेंट सपोर्ट के थ्रू, जब गवर्नमेंट का ऑब्जेक्टिव रहता है कि फॉरेस्ट कवर को बढ़ाया जाए, इंडिविजुअल्स के ऑब्जेक्टिव हो सकते हैं पर्सनल सेटिस्फैक्शन या फिर मॉनेटरी गेन्स, तो उनके चलते जब पेड़ लगाए जाते हैं वो Farm Forestry में आता है। आगे समाप्त कर दिया सारा सब कुछ, इसी के साथ हमारा टॉपिक कंप्लीट होता है। I hope you enjoyed it, सारी चीजें आपको समझ में आई है। इसी तरह से क्लास फोर्थ से ट्वेल्थ तक आप सारी चीजें भी पढ़ सकते हैं, और सिर्फ geography सिर्फ सोशल साइंस नहीं, हिंदी, इंग्लिश, मैथ, साइंस सब कुछ पढ़ सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.